तो Samsung Galaxy S21 fan edition यानी एफ ई, इसकी कुछ लीक्स काफ़ी टाइम से मार्केट में निकल के आ रही हैं, मतलब घूम रही हैं इधर उधर। तो अब ये कहा ये जा रहा है ये वाला स्मार्टफोन अगले महीने यानी जनवरी 2022 में हमें देखने को मिल सकता है। अब एक नई अपडेट सामने आई है, इस वाले फ़ोन के सारे के सारे स्पेसिफिकेशंस बाहर आ गए हैं कि आखिर संभवतः क्या कुछ नया मिलने वाला है इस वाले फ़ोन में। जैसा कि अगर लीक्स को देखा जाए, मतलब नॉर्मली तरीके से अगर लीक को देखा जाए तो ये वाला फ़ोन सेम ऐसे ही होगा जैसे कि एस ट्वेंटी वन प्लस हमें देखने को मिला था। मतलब जैसे एस ट्वेंटी से एस ट्वेंटी वन सीरीज काफ़ी ज़्यादा चेंजेस लेके आई थी, सेम उसी तरह से F C, Samsung Galaxy S twenty F E से S twenty one F E edition काफ़ी ज़्यादा अपग्रेड के साथ ये आएगा, जहाँ तक मानना है इनका मिस्टर सैम मोबाइल्स का। मतलब सैम मोबाइल्स की तरफ से एक पूरी रिपोर्ट निकल के बाहर आ गई है कि ये पूरी पूरी specs लीक हो गई है और थोड़े थोड़े इसके कुछ प्राइसिंग भी हिंट हुई है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इसी सैमसंग गैलेक्सी एफ ई के 21 वर्जन के बारे में कि आखिर ऐसा क्या नया मिलने वाला है और क्या कुछ बाहर निकल के आएगा, मतलब ये फ़ोन अपने साथ क्या कुछ लेके आएगा, साथ में जानेंगे। लेकिन सबसे पहले
So please sub sabakara sarakaba sabarakarai sarak sarakap whatever.
Channel पर नए हो तो प्लीज़ Subscribe कर लेना, बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कर लेना। अब अगर लीक हुई जो स्पेसिफिकेशन आई है इसकी Samsung Galaxy S twenty one F E की, इसमें 6.4 इंच की एक फुल एच डी प्लस रेजुलेशन की एक डिस्प्ले मिलेगी। इस डिस्प्ले का नाम है एमोलेड करके, टू के एमोलेड डिस्प्ले होगी, वन ट्वेंटी हर्ट्ज के एक रिफ्रेश रेट को Support करेगी। स्क्रीन में गोरिल्ला ग्लास विक्टस का प्रोटेक्शन देखने को मिलेगा। मतलब यूँ तो बहुत डिस्प्ले में काफ़ी दमदार काम किया है। वैसे हमेशा सैमसंग की डिस्प्ले जो होती है वो फ्लैगशिप में के मामले में थोड़ा सा, अ, अच्छी होती है, लेकिन मैं थोड़ा सा निराश हूँ कि अगर ये फुल एच डी प्लस रेजुलेशन से अगर बढ़ के क्यू एच डी प्लस पे चले जाते तो मेरे हिसाब से थोड़ा अच्छी बात होती, क्योंकि नॉर्मल जो सैमसंग की एस ट्वेंटी वन हो या S twenty F E edition हो या पिछले का पिछली सीरीज हो एस ट्वेंटी हो एस ट्वेंटी, उसमें सेम ही डिस्प्ले यूज़ करी गई थी, तो यहाँ पे भी मतलब सेम ट्रेंड ही है। सेकंड थिंग, थोड़ा सा प्रोटेक्शन यूज़ कर लिया, वो भी काफ़ी अच्छी बात है। प्रोसेसर की अगर बात करें तो जो लीक्स निकले उसमें ट्रिपल एट का प्रोसेसर देखा जा रहा है, लेकिन कहा यह भी जा रहा है कि सैमसंग, अ, कुछ कंट्रीज़ में अपने एक्सिनोस टू वन डबल ज़ीरो को के साथ भी ये फ़ोन वाला फ़ोन लॉन्च कर देता, लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ कि इंडिया में ट्रिपल एट के साथ ही आए, क्योंकि कुछ कुछ फ़ोन सैमसंग के ट्रिपल एट के साथ, मतलब कुछ कुछ फ़ोन सैमसंग के क्वालकम के साथ आए हैं तो काफ़ी अच्छा परफॉर्म करते हैं। तो यहाँ पे भी मैं पर्सनली उम्मीद करता हूँ कि ये क्वालकम के साथ ही जाएं। जैसा कि गीक बेंच में इसकी रिपोर्ट में जो गीक बेंच में लिस्टिंग हुई थी वहाँ पे दो रैम ऑप्शन हमें देखने को मिलते हैं, एक तो सिक्स एक तो एट जी बी और स्टोरेज में हमें दो देखने को मिली थी, यानी कि one twenty eight and two fifty six G B. तो कहा यह जा रहा है कि ये वाला फ़ोन बेसिकली दो वेरिएंट के साथ आएगा, यानी eight six one twenty eight, दूसरा होगा एट वन ट्वेंटी एट या फिर सिक्स वन ट्वेंटी, मतलब एट वन ट्वेंटी एट, दूसरा होगा eight two fifty six G B होगा, मतलब six one twenty eight, eight two fifty six G B, यानी दो वेरिएंट में हमें देखने को पॉसिबल है। अब ये तो सैमसंग के ऊपर डिपेंड करता है कि आखिर ये स्टोरेज पेयर में कितने वेरिएंट लाता है और क्या मार्केटिंग रोल्स होती है। तो ये कुछ पर्सनली स्पेसिफिकेशन निकल के आए हैं। और लेकिन एक रिपोर्ट ये भी निकल के आई है कि इनको जो डिफ़ॉल्ट स्टोरेज मिल रहा है वो स्टोरेज नहीं बढ़ाया जा सकेगा। रीज़न ये है कि इसमें माइक्रो एसडी कार्ड का Support देखने को नहीं मिलेगा। होपफुली शायद मुझे यहाँ भी, भी कंफर्मेशन थोड़ी थोड़ी लग रही है कि थ्री पॉइंट फाइव एम एम का जैक भी हटा दिया जाएगा, मतलब ये दोनों तो कट हो गए। अगर कैमरा डिपार्टमेंट की बात करें तो इसमें ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप होगा, जिसमें एक ट्वेल्व का अल्ट्रा वाइड होगा, ट्वेल्व मेगापिक्सल का एक मेन प्राइमरी होगा एफ वन पॉइंट एट के साथ, लेकिन आठ मेगापिक्सल का तीसरा वाला सेंसर वो टेलीफोटो देखने को मिलेगा। थर्टी टू मेगापिक्सल की सेल्फी होगी। जहाँ तक है बाकी स्पेसिफिकेशंस की बात करें, अगर बाकी स्पेसिफिकेशन की बात करें तो एक इकतालीस सौ सत्तर एम एच की बैटरी होगी, पच्चीस वाट की फास्ट चार्जिंग का Support होगा जो वायर्ड के साथ होगी, और पंद्रह वाट की चार्जिंग जो मिलेगी वायरलेस मिलेगी, तो मतलब दो होगा। साथ के साथ इसमें एंड्रॉयड ट्वेल्व बॉक्स होगा, मतलब out of the box Android twelve होगा। सैमसंग की वन you आई फोर भी शायद देखने को मिल सकती है। दूसरा ये सैमसंग क्लेम कर रहा है कि, मतलब रिपोर्ट ये क्लेम कर रही है कि तीन एंड्रॉयड अपग्रेड देखने को मिल सकती है, यानी एंड्रॉयड फिफ्टीन तक इस वाले फ़ोन पे यूज़ कर सकते हैं। साथ के साथ आपको मेजर सिक्योरिटी अपडेट जो तीन चार साल तक आपको देखने को मिल सकते हैं। तो ये कुछ स्पेसिफिकेशन से बाहर निकल के आई है। हालांकि Launch date ये भी टिप की जा रही है कि ये शायद जनवरी दो हज़ार बाईस में हमें देखने को मिल सकता है। इसकी कुछ प्राइसिंग भी टिप्ट हुई है, कहा यह जा रहा है कि हमें पचास से पचपन हज़ार के बीच में ये फ़ोन इंडिया में देखने को मिल सकता है। अगर पचास से पचपन हज़ार के Price में अगर ये टिप हो रहा है तो कंसीडर करने लायक है। हालांकि एक दो महीने बाद ये फ़ोन सारे सस्ते हो जाते हैं, जैसे कि Samsung S twenty F E edition आया था पचास साठ हज़ार के आस, मतलब पैंतालीस पचास के आसपास में आया था, लेकिन तीस चालीस हज़ार में आज भी मार्केट में मिल रहा है। <laughs> तो मतलब कुछ दिन बाद इनकी प्राइसिंग डाउन हो जाती है। होपफुली फ़ोन ठीक लग रहा है, बस एक बार मार्केट में आए, देखते हैं इसके क्या जलवे होते हैं और कितना अपग्रेड होता है ये पिछले वाले पुराने वाले वर्जन से, यानी एस ट्वेंटी वन, एस ट्वेंटी से एस ट्वेंटी वन कितना अपग्रेडेबल होता है, ये तो आने के बाद ही पता चलेगा। वैसे आप लोग के क्या सुझाव हैं, क्या विचार हैं इस वाले फ़ोन को लेके, मतलब कितना आप एक्साइटेड हो, कमेंट सेक्शन में मन की बात ज़रूर लिख के बता देना। मिलता हूँ आपसे, होपफुली आपको वीडियो पसंद आएगा, थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेटिव तो ज़रूर लगा होगा। पसंद आए वीडियो लाइक Share Subscribe ज़रूर कर देना। मेरा नाम है विकास, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye and always keep smiling. जय हिंद।